Hello friends, welcome to all of you in bright future life. तो फ्रेंड्स, इस क्लास में हम बात करने वाले हैं एक english SHORT STORY, जिस स्टोरी का टाइटल है the tenth man. तो चलिए इस स्टोरी का टाइटल हम लोग आगे समझते हैं ये सब पैराग्राफ पढ़ने की बात। तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं इस स्टोरी के माध्यम से हम लोग ग्रामर पार्ट को कवर करने वाले हैं, करेक्ट प्रोनाउंसिएशन देखने वाले हैं, साथ में हम लोग नए नए वर्ड भी सीखने वाले हैं। तो चलिए अब हम लोग स्टार्ट करते हैं। Sohan was an educated but unemployed man. Sohan जो था एक एजुकेटेड पर्सन था, मतलब वो शिक्षित आदमी था, लेकिन बेरोजगारी था, बेरोजगार था। He wanted to do some work. Want मतलब क्या होता है? वांट मतलब होता है चाहना, तो वांट का सेकेंड फॉर्म वांटेड होता है। तो वह काम का, कुछ काम करना चाहता था। एक दिन, सो इसलिए वन डे एक दिन, he decided to wait for the king at the palace gate. तो एक दिन उसने निर्णय लिया था राजा का इंतज़ार करने के लिए, कहाँ पे? महल दरबार की गेट पे। He through he thought that he would talk to him about the job. और उसने सोचा था कि राजा जो है उसके बारे, उससे उससे जॉब के बारे में बात करेंगे। सो, इसलिए नेक्स्ट डे अगला दिन, Sohan was standing outside the palace gate and waiting for the king. इसलिए अगला दिन वो क्या किया, महल के दरबार के पर खड़ा था, महल के दरबार पे खड़ा था, and waiting for the king, और, अ, वेट प्रतीक्षा कर रहा था राजा आने का, ठीक है, राजा का। To pass his time he started counting the people who went in through the gate. To pass मतलब होता है मतलब गुजारने के लिए, तो अपना टाइम वो बिताने के लिए उसने स्टार्ट किया लोगों के लिए, लोगों को गिनना, लोगों को गिनना उसने स्टार्ट कर दिया जो जा रहे थे गेट के द्वारा होकर। थ्रू आउट द डे, पूरे दिन, he counted ten strangers going in, जो गेट से गया था पूरे दिन में वो दस अनजान लोगों को काउंट किया था। But, sorry, by evening nine of them had come out, लेकिन शाम तक उनमें से नौ आदमी आया। नौ आदमी उससे तो दस आ-, दस पीपल को काउंटिंग, दस आदमी को काउंटिंग किया था, लेकिन इवनिंग तक नौ आदमी आया। अब देखते हैं When the king came out of the palace gate, जब राजा पैलेस गेट पर बाहर आया, Sohan asked for a job but unfortunately the king said no to him. Sohan जो से पूछा जॉब के बारे में, लेकिन बदकिस्मत से राजा जो से उसे ना कह दिया। Then Sohan mentioned that only nine out of ten strangers had came out of the palace. तब बोलता है उसने, सोहन जो से उल्लेख किया कि केवल नाइन आदमी आया है, गया था दस, लेकिन उनमें से नाइन जो से वापस आया है महल से। At once the king order his soldiers to search for man. तुरंत ही राजा जो से अपना सिपाहियों को आज्ञा दे दिया उसे खोजने के लिए। The man was found hiding in the king's chamber. तो वो मैन जो था दसवां, दसवीं जो जा लिखा हुआ है टाइटल में द टेंथ मैन, यानी कि दस नम दसवीं आदमी था, यानी कि वो मैन जो था सो मिला, लेकिन कहाँ मिला? राजा के कक्ष में छिपे हुए मिला। He was an enemy spy, वह दुश्मन जासूस था, वह जो से दुश्मन जासूस था। Who had come to kill the king, जो राजा को मारने आया था। The king was very happy with Sohan and made him his own bodyguard. तब राजा जो से बहुत खुशी हो गया था और उसे अपना बॉडीगार्ड बना लिया, अपना बॉडीगार्ड का जॉब दे दिया। किसको? सोहन को राजा ने। तो इस स्टोरी के माध्यम से हम लोग को यही सीखने को मिलता है। तो यदि हम लोग शॉर्ट फॉर्म में यदि डिस्कस करेंगे तो कैसे करेंगे? तो शॉर्ट फॉर्म में हम लोग डिस्कस इस प्रकार से करेंगे कि इस स्टोरी का टाइटल है द टेंथ मैन। इस स्टोरी का शुरुआत जो होता है सो सोहन से होता है। सोहन जो है सो एक एजुकेटेड पर्सन है, यानी कि सोहन जो है पढ़ा लिखा आदमी है, फिर भी वह बेरोजगार है। वह कुछ काम करना चाहता है। एक दिन उसने डिसाइड किया, निर्णय लिया था कि वह राजा का, राजा की महल पर, राजा का महल जो गेट है वहाँ पे इंतज़ार करेंगे। अगला दिन उसने क्या किया, वहाँ जाकर आउटसाइड यानी कि गेट के, गेट के दरबार पे वहाँ जाके खड़ा हो गया अगला दिन। और उसने अपना टाइम बिताने के लिए क्या करने लगा, कितना लोग जा रहा है उसका काउंटिंग करने लगा अपना टाइम बिताने के लिए। उसमें से वह दस लोग को ऐसा काउंटिंग किया जो कि अनजान था, लेकिन पूरे दिन भर में उतना ही लोग को काउंटिंग किया जो कि अनजान था। लेकिन शाम तक शाम तक उसने जो आया उसको जब काउंटिंग किया तो उनमें से नाइन आदमी यानी कि जो इतना दस स्ट्रेंजर आदमी जो था उनमें से नौ आदमी बाहर आया। तब राजा जो से जब जैसे राजा जैसे ही बाहर आता है गेट पे, तब उसने जॉब के बारे में पूछता है, लेकिन कि बदकिस्मत से राजा ने उसे मना कर देता है, ना बोल देता है। तब सोहन जो से मेंशन करता है कि आदमी जो आया है सो दस नाइन में से टेन में से टोटल नाइन ही आदमी आया है उनमें से जो महल में अंदर गया था। तब वो राजा जो होता है से तुरंत जो से अपने सिपाहियों को आज्ञा दे देता है उसे सर्च करने के लिए कि वो आदमी कहाँ पे है। तो आदमी को जब सर्च करने लगता है तो उसका चैम्बर के यानी कि किंग्स राजा का चैम्बर जो होता है उसी में छिपा हुआ मिलता है, क्योंकि वो आदमी जो आया था एक दुश्मन जासूस था, वह राजा को मारना चाहता था। तो इस प्रकार से राजा जो होता है उस पर खुश हो जाता है सोहन पर, और सोहन का एक जॉब देता है। और कौन सा जॉब देता है? अपना बॉडीगार्ड का। तो बॉडीगार्ड का जॉब वो पाता है। तो इस स्टोरी यहीं पे एंड होता है। तो मेरा वीडियो यदि आप लोग को अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, और कहाँ पे गलती हो रहा है वहाँ भी कमेंट करें ताकि हम इम्प्रूव कर सकें।